हेलो गाइज नमसे सस्रेक अला स्रावालेकॉम बैक टू माइच चैनल इत फ्लैक्स रेक्शन जो मैंने देखा है बहुत ही अलग ऐसा ट्रेलर था उसके जो बैक्ग्राउंड्स थे जो सीन्स थे उसकी मुजिक थी वह सुनके ऐसा कूप दम आ रहे थे बहुत यह अच्छा लग रहा था कि मतलब कुछ ऐसी फिल्म है जो उसको मतलब देखने का एकसाइटमेंट है पबलि सबसे बड़ी बात तो विलें के ओरी ही इदर विलें ही इस उसको पता ही है कना पूल बथ अट्रेट्टिव करने वालाए अइब आई होप कि वह जो आएक्शन है वो सबसे आलग हो रुच्छ जो रूल है वह लोगों को पहसंद आए तो में जाला कुछ बोलनी सकता है ब् पर देखते हैं इस मुवी का एंड क्या होने वाला है यह इंटरेस्टिंग पार्ट इस मुवी का सो आय होप कि मुद्ध ओसमें सबस्टिंग हो और यह सेगंड चैप्टर का जो है जो में गुद्ध आई साज लागरा है कि बहुत मार्केट में पुरा बबल हो जाने वाले यह बहुत सारी रिकॉर्ड भी तोड़ने अलिए यह मूवी आय होप कि लोगों को है पसंद आये ल रिल्स वारे चुरा लेंगे जैसे कि उनके वह सारे ट्रेलर में देखा में एक दो डायलोग से वोलनस को लेकर I don't like लोलनस वरे लाईक मी लाईक डैसे कुछ है तो वह जाकर बहुत ही जादा रिलीज होने यहां सब्सक्राइब वह ब्लस्ट हो गया है जो पूरे मार्केट में तो बहुत खातरना वहाए फिस्डेक ने बहुत सारे बड़े-बडया रिकाद दिये तो रेश्राज ने इस कीजब मूवी से जो कनड़ा मूवी का जो है उनका कुछ अलग ही ऐसा लेवल कर दिया है इंडियन सिनेमा में और वर्लवाइल भी एक अलग ही ऐसा हाइप हो गया है कीजब टूरीज हो जाएगी उसके बाले पर हम लोग रिवीव करेंगे अगर आपन झौक टूरीज करेंगे उनका कुछ टूरीज करा छिवी से नहसी और हम लोगवांगे और खिवीव झाल झाल